Hi guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं best paid smallcase के बारे में जो 2023 में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए, इसके पहले हम लोगों ने आठ फ्री वाले SmallCase के बारे में बात की थी। अगर आप लोगों ने ये वीडियो चेकआउट नहीं किया है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। तो चलिए गाइस, पहले बात करते हैं कि मैंने ये जो paid smallcase की जो लिस्ट तैयार की है, आखिर वो किस बेसिस के ऊपर की है। तो देखिए, SmallCase ने क्या किया है, रिसेंटली यहाँ पे कुछ इनसाइट्स बेसिकली रिलीज किए हैं कुछ चीज़ों के ऊपर, जैसे कि most subscribe paid smallcase कौन सा था 2022 के अंदर, मोस्ट सर्च SmallCase कौन सा था 2022 के अंदर, प्लस यहाँ पे किसके अंदर सबसे ज्यादा SIP की लोगों ने 2022 के अंदर, और कौन सा वॉच लिस्ट के अंदर यहाँ पे सबसे ज्यादा जो है सब्सक्राइब हुआ है। सो गाइस, इन्हीं पैरामीटर्स के ऊपर कुछ यहाँ पे मैंने आठ जो है SmallCase यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किए हैं। लेकिन गाइस, paid smallcase के ऊपर जाने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे कुछ सजेशन देना चाहूंगा जो मैंने भी यहाँ पे काफी बार जो है मिस्टेक की है। होता क्या है ना, हम लोग जब भी paid smallcase के अंदर जाते तो हम हमारा जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट वैल्यू होता है और जो SmallCase की फीस होती है उसको कंपेयर करना यहाँ पे भूल जाते हैं। मान लीजिए कोई SmallCase के अंदर आपने एंटर किया, वहां पे आपने एक लाख रुपए लगाए और मान लीजिए साल का आपको पंद्रह साल पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल गया, यानी कि सीधा सीधा पंद्रह हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया। लेकिन उस SmallCase की फीस जो है पाँच सौ रुपए पर मंथ थी, यानी कि आपने छह हजार रुपए पे किए SmallCase की फीस के, और आपका मान लीजिए हजार रुपए ब्रोकरेज के चार्जेस, एसएससी ट्रांजेक्शन फीस हो गई, जीएसटी वगैरह के अंदर चला गया, तो अल्टीमेटली आपका सात हजार रुपए का खर्चा हो गया। तो अगर आप वैसे कैलकुलेट करोगे तो एक लाख रुपए के ऊपर आपका जो नेट प्रॉफिट बनेगा वो सिर्फ आठ हजार रुपए का बनेगा, यानी कि ऑलमोस्ट केवल एट परसेंट का आपका नेट रिटर्न हुआ। तो वैसे हम लोग देख रहे थे ब्रॉडर पिक्चर के अंदर तो पंद्रह परसेंट निकल के आ रहा था, लेकिन सब खर्चे निकालोगे ना तो आपका रिटर्न हो सकता है एफडी के बराबर आ जाए। तो गाइस, ये चीजें आप लोग मत करना, अपनी कैलकुलेशन यहाँ पे SmallCase के अंदर एंटर करने से पहले कर लेना। गाइस, सबसे पहले अगर हम लोग लिस्ट की बात करें most subscribe smallcase of the 2022, तो इसके अंदर यहाँ पे ग्रीन एनर्जी आएगा, राइट मोमेंटम है और स्पेशली केमिकल्स है। सो देखिए, अगर हम लोग ग्रीन एनर्जी की बात करें, काफी ज्यादा पॉपुलर SmallCase है, दो साल के अंदर चौहत्तर परसेंट से ज्यादा का सीएजीआर निकाल के दिया है। पिछले एक साल में भी आप देखेंगे तो इक्विटी स्मॉल कैप इंडेक्स को बीट किया है और लार्ज को भी बीट किया है, और मैक्सिमम भी अगर आप निकाल के देखेंगे तो दो साल के अंदर इसने सौ का दो सौ छियासी रुपए यहाँ पे जो है छियासठ रुपए बना दिया है। वहीं पे इंडेक्स यहाँ पे केवल एक सौ तेईस रुपए बना पाया है। और गाइस, यहाँ पे मैं थीम की बात करूं तो जैसे आपको नाम से यहाँ पे नजर आ रहा है कि ग्रीन एनर्जी, यानी कि जो भी यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी वाले रिलेटेड कंपनीज होती है उसके अंदर बेसिकली ये वाला SmallCase invest करता है। स्टॉक्स की गाइस अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे अट्ठारह स्टॉक्स है। रीबैलेंस का यहाँ पे कोई भी फिक्स पीरियड नहीं है, जैसे इनको नीड लगती है रीबैलेंस का अपडेट वगैरह भेजते हैं। अगर मैं मार्केट कैप डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं तो यहाँ पे सबसे ज्यादा जो है स्मॉल कैप कंपनीज है चौरानवे परसेंट से भी ज्यादा, इसी कारण इसके अंदर आपको रिटर्न्स भी जो है ज्यादा देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे रिस्क भी आपका थोड़ा बहुत हाई रहता है। इवन गाइस अगर मैं यहाँ पे रीबैलेंस टाइमलाइन की भी बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी इन्होंने रीबैलेंस वगैरह भी किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अगस्त में दो स्टॉक को निकाला गया है, अक्टूबर में भी तीन स्टॉक को निकाला गया है, तब भी यहाँ पे बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न बना के दिए हैं। इसकी गाइस अगर मैं फीस की बात करूं तो दो हजार रुपए है बेसिकली तीन महीने के लिए अगर आप ट्रायल लेना चाहते हैं तो, और तीन हजार रुपए यहाँ पे छह महीने के लिए, यानी कि साल का ऑलमोस्ट आपका छह हजार रुपए, पांच सौ रुपए पर मंथ की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग हो गया। इसके अंदर गाइस सेकंड नंबर पे आता है राइट मोमेंटम, जो कि बेसिकली मोमेंटम स्ट्रेटेजी पे काम करता है, यानी एक स्टॉक का प्राइस अगर ऊपर जा रहा होता है तो इस टाइप के स्टॉक इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एंट्री प्राइस, एग्जिट प्राइस दोनों ही यहाँ पे पता होने चाहिए। तो गाइस अगर मैं फीस की बात करूं, बहुत ही यहाँ पे रैशनल फीस है, पांच सौ रुपए एक महीने का है, ट्रायल आप ले सकते हैं। ग्यारह सौ पचास रुपए तीन महीने के और दो हजार रुपए छह महीने के, यानी कि ऑलमोस्ट चार हजार रुपए आपका साल भर का हो गया। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूं, एक साल के अंदर इसने लार्ज कैप को थोड़ा हल्के से यहाँ पे बीट किया है, मतलब ज्यादा बीट नहीं किया है। लेकिन यहाँ पे अच्छी बात यह है कि स्टॉक के वेटेज के अंदर आपको 72% लार्ज कैप मिलने वाला है और मिड कैप 19% मिलने वाला है और स्मॉल कैप केवल 8% है, जो कि काफी अच्छी बात है, यानी कि रिस्क यहाँ पे आपका थोड़ा बहुत कम हो जाता है लार्ज कैप स्टॉक होने के कारण। बाद में गाइस अगर आप रीबैलेंस की टाइमलाइन देखेंगे, अक्टूबर में यहाँ पे लॉस हुआ था, नवंबर और दिसंबर इनके प्रॉफिटेबल गए थे और काफी ज्यादा यहाँ पे मोमेंटम भी हुई थी, क्योंकि यहाँ पे गाइस ये मोमेंटम टाइप बेसिकली स्ट्रेटेजी है, तो यहाँ पे आपको बार बार स्टॉक को खरीदना और बेचना पड़ेगा। तीसरा गाइस यहाँ पे जो मोस्ट सब्सक्राइब हुआ था वो था स्पेशली केमिकल्स, लेकिन इसको मैं यहाँ पे इग्नोर करने के लिए बोलूंगा, क्योंकि ये जो सेक्टोरियल बेसिकली SmallCase होते हैं, क्योंकि इस साल जो है बैंकिंग ने यहाँ पे धमाल किया है, बैंकिंग जो ट्रैकर था उसने काफी अच्छे रिटर्न निकाल के दिए। केमिकल जो है 2021 के अंदर यहाँ पे अच्छा खासा चला था, इसी कारण I think लोग जो है इसके अंदर ज्यादा सब्सक्राइब हुए हैं। लेकिन इस टाइप के जो sector wise basically small case होते हैं मैं उनको यहाँ पे अवॉइड करने के लिए बोलूंगा। उसके अलावा गाइस आता है हमारी सेकंड लिंक, जहां पे हम लोग बात करेंगे most search paid small case की। इसके अंदर आपका अगेन ग्रीन एनर्जी है, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, काफी अच्छा SmallCase है। डिविडेंड स्टार्स है, इसके अलावा वीकेंड इन्वेस्टिंग का एनएफएफ 10 मोमेंटम है। तो देखिए गाइस अगर मैं डिविडेंड स्टार की बात करूं तो विंडमिल कैपिटल बेसिकली इसको ऑर्गेनाइज करता है, और इसके अंदर खास बात क्या है, यहाँ पे आपको एक सिंगल इनका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है जो कि आपको छह हजार रुपए का पड़ेगा एक साल का, और विंडमिल कैपिटल के जितने भी यहाँ पे paid smallcase है सभी का आपको एक्सेस मिल जाता है एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूं, सात साल का जो सीएजीआर है 21% का है। एक साल की रिटर्न की बात करूं तो इक्विटी का जो स्मॉल कैप है इंडेक्स उसको यहाँ पे ये बीट कर रहा है। लार्ज कैप की बात करूं तो यहाँ पे बीट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इसके अंदर आप कंपनीज भी देखेंगे तो ज्यादातर आपको 63% स्मॉल कैप कंपनीज मिलने वाली है। अगर गाइस मैं बात करूं कि भाई इसके अंदर डिविडेंड कितना मिलने वाला है, तो यहाँ पे आप डिविडेंड का यील्ड दे सकते हैं। इसके अंदर जो स्टॉक्स है अभी राइट now वो 3.43% का डिविडेंड यील्ड है उनके ऊपर। तो गाइस इसके अंदर अभी 11 स्टॉक्स है और जो रीबैलेंस फ्रीक्वेंसी है वो एनुअल है, यानी साल में केवल एक ही बार ये बेसिकली रिव्यू होगा, तो ध्यान से इसके अंदर एंट्री लीजिएगा। इसके अलावा गाइस दूसरा हमारा यहाँ पे जो मोस्ट सर्च SmallCase है वो है एमआई का एनएफएफ 10 मोमेंटम वीकेंड इन्वेस्टिंग का। तो गाइस अगर इनके SmallCase की बात करूं, ये पर्सनली मैंने भी यहाँ पे सब्सक्राइब किया था, दो साल का सीएजीआर 30% का सीएजीआर है। एक साल की अगर आप रिटर्न निकाल के देखेंगे तो लार्ज कैप इंडेक्स को बीट करता है, और ज्यादातर इसके अंदर जो कंपनियां हैं, जैसे आपको नाम से यहाँ पे मालूम चल रहा है एनएफएफ 10 मोमेंटम। तो यहाँ पे सारी की सारी जो कंपनियां हैं वो लार्ज कैप वाली कंपनीज है, तो आपका जो रिस्क भी है ना वो काफी हद तक यहाँ पे कम हो जाता है। और रीबैलेंस फ्रिक्वेंसी यहाँ पे मंथली है। यहाँ पे फीस की बात करूं तो वही यहाँ पे आठ हजार रुपये एक साल का लगेगा, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, और तीन महीने का यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये है। इसके अलावा गाइस अगर आप टाइमलाइन में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है अक्टूबर के अंदर हैवी लॉसेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि तब निफ्टी फिफ्टी भी काफी बुरे तरीके से गिरा था। लेकिन अगर आप नवंबर देखेंगे तो प्रॉफिटेबल है, यानी कि ऑलमोस्ट ये इंडेक्स को यहाँ पे फॉलो करता है। अब गाइस बात करते हैं उन SmallCase की जिसके अंदर सबसे ज्यादा SIP के रूप में यहाँ पे पैसा लगा है दो हज़ार बाईस के अंदर। इसके अंदर guys mid and small cap focus है, राइट मोमेंटम है जिसके बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं, और है हाई क्वालिटी राइट प्राइस। तो गाइस जैसे यहाँ पे नाम से आपको दिख रहा है मिड एंड स्मॉल कैप वाली सारी की सारी इसके अंदर फोकस बेसिकली portfolio रहेगा। फीस की बात करूं तो गाइस यहाँ पे तीन हजार रुपए है तीन महीने का, और छह महीने का यहाँ पे जो है पांच हजार रुपए का समथिंग है, यानी ऑलमोस्ट दस हजार रुपए ईयरली बेस पे सब्सक्रिप्शन। एक साल के रिटर्न की बात करूं तो इक्विटी का जो स्मॉल कैप इंडेक्स है उसको यहाँ पे बीट कर रहा है। लास्ट से अगर आप कंपेयर करेंगे तो आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम रिटर्न मिलने वाले हैं। लेकिन गाइस इसके अंदर कंपनीज देखेंगे तो आपको लार्ज कैप तो कभी दिखने वाला नहीं है, केवल मिड और स्मॉल कैप दिखेगा, और जो मैक्सिमम परसेंटेज है पचानवे परसेंट वो यहाँ पे स्मॉल कैप कंपनीज का है। इस रीबैलेंस पीरियड की बात करूं तो यहाँ पे कोई भी बेसिकली फ्रिक्वेंसी नहीं है, नीड बेसिस पे है, ट्वेंटी यहाँ पे स्टॉक्स है। और अगर आप टाइमलाइन में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिसंबर में लॉसेस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो अगर हम लोग SIP के यहाँ पे रिटर्न्स चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम के अंदर यहाँ पे मैंने ले रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपने यहाँ पे बेसिकली हंड्रेड हंड्रेड रुपीस की यहाँ पे SIP यहाँ पे शुरुआत की होती दो हज़ार उन्नीस से, तो आपका मिड एंड स्मॉल कैप इस वाले SmallCase में कितना बन चुका होता, वहीं पे एक स्मॉल कैप इंडेक्स कितना बनाता। वहीं पे अगर मैं सिंपली इसको लार्ज कैप से भी कंपेयर करूं तो गाइस काफी अच्छे यहाँ पे रिटर्न निकाल के दिए हैं। अगला गाइस जो यहाँ पे SmallCase निकल के आता है SIP के रूप में इन्वेस्ट करने के लिए, वो यहाँ पे हाई क्वालिटी राइस प्राइस निकल के आता है। काफी पुराना SmallCase है, ग्रीन पोर्टफोलियोज को मैनेज करता है। और फीस की बात करूं तो गाइस पैंतीस सौ यहाँ पे चालीस रुपए छह महीने की फीस है, एक साल की पांच हजार नौ सौ है, जो कि रीजनेबल फीस है। अगर यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूं तो यहाँ पे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं, अगर आप मिड और स्मॉल कैप इंडेक्स के साथ कंपेयर करेंगे इसको ये बीट नहीं कर पाए, इवन नेगेटिव इसमें रिटर्न जनरेट करके दिए हैं। इवन अगर मैं लार्ज कैप से भी कंपेयर करूंगा तो भी ये बीटेबल नहीं है। लेकिन गाइस अगर आप एक लॉन्ग टर्म के अंदर इसके अंदर SIP के अंदर इन्वेस्टमेंट करते तो डेफिनेटली जो लार्ज कैप है और जो बेसिकली आपका मिड और स्मॉल कैप है उसको डेफिनेटली बेसिकली ये बीट करता है। रीबैलेंस की गाइस मैं बात करूं तो क्वार्टरली बेसिस पे रीबैलेंस होता है, बाईस से ज्यादा इसके अंदर स्टॉक्स है और अगेन स्मॉल कैप जो है इसके अंदर छियानवे परसेंट है और यहाँ पे मिड कैप फोर परसेंट है, कोई भी अभी right now large cap company नहीं है। इसके अलावा गाइस हमारी अगली लिस्ट जो आती है वो वॉच लिस्ट की आती है। इसके अंदर again high quality right price है और एक वैल्यू एंड मोमेंटम यहाँ पे अलग से ऐड हुआ है। वैल्यू एंड मोमेंटम की बात करो तो ये अगेन विनमिल कैपिटल का पार्ट है, एक बार सब्सक्रिप्शन लेना है सारे मिल जाएंगे आपको एक साथ। एक साल की रिटर्न की बात करूं तो भाई स्मॉल कैप यहाँ पे इंडेक्स को बीट करता है, लार्ज कैप से कंपेयर करोगे बीट नहीं कर पाएगा, ऑलमोस्ट इक्वल है। अगर स्टॉक्स और वेटेज अगर आप देखेंगे तो लार्ज कैप 33% है, मिड कैप 6% है और SmallCase यहाँ पे 60% है। रीबैलेंस की बात करो गाइस क्वार्टरली बेसिस पे रीबैलेंस करता है और नेक्स्ट रीबैलेंस की आप डेट यहाँ पे देख सकते हैं।
और ये मोमेंटम स्ट्रैटेजी के ऊपर है, वैल्यू और मोमेंटम दोनों स्ट्रेटेजी के अंदर मिक्स है। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा इससे बेटर आप यहाँ पे राइट रिसर्च का प्लान ले सकते हैं, डायरेक्टली मोमेंटम वाला। गाइस टोटल यहाँ पे 8 paid smallcase है जो यहाँ पे 2022 के अंदर सबसे ज्यादा यहाँ पे लोगों ने सब्सक्राइब किया है, SIP के रूप में इन्वेस्ट किया है और यहाँ पे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखा है। इसके अलावा गाइस कुछ और SmallCase है जो मैंने यहाँ पे सब्सक्राइब कर रखे और जिसने मुझे अच्छे रिटर्न यहाँ पे निकाल के दिए, ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। इसके अंदर जैसे तेजी मंडी फ्लैगशिप है जिसकी फीस भी यहाँ पे बहुत कम है, 6 महीने की ओनली 894 रुपीज़ है और एक साल का सिर्फ 1100 रुपये है और इसको मोतीलाल ओसवाल यहाँ पे मैनेज करता है। एक साल के रिटर्न्स की अगर मैं बात करूँ, मल्टी कैप इंडेक्स आप देख सकते हैं, अगर आप लार्ज कैप से भी कंपेयर करेंगे तो बीट नहीं कर पाएगा, लेकिन अगर आप मैक्सिमम पीरियड देखेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे बीटेबल है। स्टॉक की गाइस मैं बात करूँ, लार्ज कैप 46% है, मिड कैप 33% है और स्मॉल कैप 21% है, यानी कि एक मल्टी कैप टाइप वाला फंड है तो जिसमें आपको तीनों मिल जाते तो आपका रिस्क जो, जो अलोकेशन है वो भी यहाँ पे ढंग से मैनेज हो जाता है। ये कुछ यहाँ पे paid smallcase थे जो आप यहाँ पे रिव्यू कर सकते हैं, ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। मैंने आपको क्लियरली बताया कि किन बेसिस पे, किन, आ, फैक्टर्स के बेसिस पे मैंने इन SmallCase को यहाँ पे फिल्टर आउट किया है। साथ में गाइस मैं बताना चाहूंगा कि यहाँ पे SmallCase अभी राइट now discount भी दे रहा है, अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो एन वाई थर्टी करके आपको कोड यूज करना है। तो ये मैंने आपको जो SmallCase बताया था उसके ऊपर आपको 30% फ्लैट ऑफ your subscription मिल जाएगा। मुझे मेल आया था, कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, तो जो चीजें हैं वो मैं आपको ट्रांसपेरेंट तरीके से बता रहा हूँ। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और हमारे चैनल को यार सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।